दो दिन पहले उन्होंने दिल्ली की जल मंत्री आतीशी जी को संदेश भेजा था कि लोगों की पानी और सीवर की समस्याओं का समाधान किया जाए। बताईए क्या गलत किया लोगों की समस्याओं का समाधान तो होना ही चाहिए इस बात पर भी केंद्र सकार ने आपके सीम पर केस कर दिया क्या यह लोग दिल्ली को तभा करना चाहते हैं क्या यह लोग चाहते हैं कि लोग अपनी समस्याओं से जूचते रहें इस बात से अर्विन जी को बेहत पीड़ा हुए अर्विन जी ने मुझे एक बात और कही इस सो कॉल्ट छराब घुटाले की जांच में ED ने पिछले दो साल में थाइसो से ज़्यादा रेड बांड ली वो इस सो कॉल्ट छराब घुटाले का पैसा ढूंड रहे हैं अभी तक किसी भी रेड में एक पैसा नहीं मिला मनीश जी के यहां रेड मारी, संजय सिंग जी के यहां रेड मारी, सतीन जैन जी के यहां रेड मारी, एक भी पैसा नहीं मिला हमारे यहां रेड मारी, मार तिहत्तर अजार रुपे मिले तो वो इस so-called शराब घुटाले का पैसा है कहाँ? अर्विंजी ने कहा है कि इसका खुलासा वे 28 मार्च को कोट के सामने करेंगे सारे देश को सचच बताएंगे कि इस so-called शराब घुटाले का पैसा है कहाँ? उसका सबूत भी देंगे अर्विंजी बहुत सच्चे, देशभग, निडर और सहसी वेक्ती है उनकी लंबी आयू, सेहत और सफलता की कामना करना उन्होंने कहा है मेरा शरीर जेल में है लेकिन आत्मा आप सब के बीच है आखे बंद करो, मुझे अपने आसपास महसूस करोगे देश दुनिया के हर बड़ी खबर देखिए अर घंटे नई खबर के साथ सिर्फ आपके अपने चैनल न्यूस कनेक्ट पर न्यूस कनेक्ट यानि खबरों से आपका कनेक्ट न्यूस कनेक्ट को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप रहे हर बक्त हर खबर से अपडेटेड़